सास बहु का जगड़ा दूर करने के उपाए हर व्यक्ति चाहता है कि उसके घर में सुख शान्ती हो सास ससूर या दूसरे शब्दों में कहें तो माता पिता या ससूराल पती पतनी के जीवन का एक महत्वपुरन हिस्सा होते हैं उन्हें अपने जीवन के एक महत्वपुरन भाग के रूप में आप अच्छी तरह से रख सकते हैं लेकिं कई बार देखा जाता है कि परवार में लड़के की शादी होने पर जब घर में बहु आती है तो परवार के लोगों का उसके साथ समाच से नहीं बैठ पाता है घर में कलै होनी शुरू हो जाती है सास और भभु का जगड़ा आज हर घर में आम बात हो गई है आज के दोर में ऐसा घर बड़ी मुश्किल से मिलेगा जिसमें जहां पर सास भभु का जगड़ा नै हो कई बार ये जगड़ा इतना बढ़ जाता है कि दोनों साथ साथ नहीं रहना चाहती और ये शंसब से कठिन होते हैं मात्र कुछ उपायों को करने से ये जगड़ा शान्त हो सकता है घर में बरतन गिरने टकराने की आवाज ने आने दे घर के उस कमरे में जिसमें आप रहती हैं उसके दक्षिन पश्चिम कॉर्णर में उजाला रखें और अपनी सास के साथ एक अच्छी फोटो उस जगए लाएं फोटो ऐसा होना चाहिए जिसमें आप दोनों हस रही हो चितर बड़ा हो जिसमें स्वस्च दिखाई दे कि आप दोनों एक दूसरे के कितने करीब हैं ये उपाए आपके बीच प्रेम लाने के चमतकारिक कारिय करेगा घर के मुख्यद्वार के बाहर श्वेत आर्क का पोधा लगाने से अथवा पूजा स्थल पर श्वेत आर्क गनेशी की परतिमस थापित करने से भी सास भू का जगड़ा नहीं होता है यदि किसी परिवार में सास भू में जगड़ा होता रहता हो तो भू पुर्णिमा की रात में खीर बना कर चंद्रमा की किरनों में रखें और फिर वह खीर अपनी सास को खिला दे इससे सास भू में बनने लगेगी यह उपाय अगर भू ना कर सके तो सास भी कर सकती है घर के दक्षिनी पच्चमी हिस्से में एक टेबिल पर फैंक शूई क्रिस्टल की बोल रखे यह उत्क्रिस्ट उर्जा का परवा करेगी जिससे आप दोनों के बीच रिष्टे मजबूत होंगे प्रती दिन पहली रोटी गाएं और आखरी रोटी कुट्टे को खिलाएं रोटी देते समय मन ही मन प्रातना करें कि घर में से तनाव दूर हो जाए यदि किसी महीला की सास या ससूर उससे नराज रहता हो तो वह महीला प्रती दिन जल में गुड मिलाकर सूर्य देव को अर्ग दे तो उसकी यह समस्या दूर हो जाती है अपने घर की किसी दिवार का रंग लाल करवाने से भी जगड़े खतम होते हैं ऐसा माना जाता है कि लाल रंग अगनी तत्व परधान होता है और इसकी उर्जा से सास और बहु के बीच तनाव और मतभेद का नाश होता है सास बहु में कलेश होने पर जो चाहता है कि आपसी रिष्टे सुधरे उसे गले में चांदी की चैन धारन करने चाहिए और यह भी ध्यान रहे कि कभी किसी से भी कोई सफेद वस्तु नैले रोटी बनाते समय गरम होने से पहले उस पर ठंडे पानी के छीटे डाले फिर रोटी बनाए यदि आप अपनी सास के साथ रहती है और घर में आपकी सास का ही राज चलता है तब परिस्थिती और मुश्किल हो जाती है ऐसी स्थिती में लाफिंग बुद्धा रखने से घर में सकरात मकता आती है और प्रसंता का माहोल रहता है जिस घर की इस्त्रिया या भू घर के वाविया अथात उतर पस्चिम कौन में श्यन निवास करती है वह अपना अलग से घर बसाने के सपने देखने लगती है इसलिए इस दिशा में नई दुलन को तो बिल्कुल भी नहीं रखें अन्यथा उसका परिवार के साथ अलग होना तैह है वास्तु शासर के नियम अनुसार दक्षिन पस्चिम कौन में सास को सोना चाहिए उसके बाद बड़ी बहु को पस्चिम दिशा में और उससे छोटी बहु को पुरव दिशा में शयन करना चाहिए इससे घर की इस्त्रियों में प्रेम बना रहेगा घर में तुलसी का पोधा लगाएं तब प्रती दिन इसकी पूजा करें सुभह शाम इसके पास दिपक लगाएं इससे सास बहु में जगड़ा नहीं होता है सास बहु के आपसी संबंद में कटूता होने पर बहु या सास दोनु में कोई भी चांदी का चकोर टुकड़ा अपने पास रखे और इश्वर से अपनी सास या बहु से अच्छे संबंद अच्छे रहने की प्राथना करें इससे दोनु के बीच में संबंद प्रगाड होते हैं घर में बच्चों का होना भी आपसी सोहार दुत्पन करने की मजबूत करी है बच्चों की शुद और सकारात्मक उर्जा सास और बहु के आपसी जगडों की उर्जा को प्रभाविन कर देती है किचन कभी भी घर के इशान कोन या मध्य में ना हो यह आपके संबंदों के लिए बेहत घाटक है घर की रसोई आगने कोन यानि उत्तव पुरव में होने चाहिए रसोई गलत जगए में होने पर सास बहु के आपसी कलेश मन मुटाव बना ही रहेगा अगर रसोई में दोश है तो उसके आगने कोन में एक लाल रंग का बलव लगा दे इसके अत्रिक अगर रसोई घर आगने दिशा के स्थान पर किसी और दिशा में बनी हो तो उसकी दक्षिन और आगने दिशा की दिवार को लाल रंग से रंग कर उसका दोश दूर किया जा सकता है बहू को चाहिए कि सुर्योद्य से पहले घर में जाडू लगा कर कच्ड़े को घर से बाहर फैंखे इस उपाए से घर की नकरात्मक कुर्जा बाहर चली जाती है और घर में शान्ती रहती है मंगलवार को मंदिर के बाहर बैठे गरीबों को सूजी का हल्वा स्वयम बात दें स्थीतिया अपने आप अनुकूल होने लगेंगे साससूर का कमरा सदाव दक्षिनी पस्चिम दिशा में ही होना चाहिए और बेटे बहु का कमरा पस्चिम या दक्षिन दिशा में अगर बेटे बहु का रूम दक्षिन पस्चिम में होता है तो उनका साससूर से जगड़ा बना ही रहेगा घर में आए दिन कलेश रहेगा परिवार पर अपना नियत्रन रखने के लिए इस दिशा में घर के बड़ों को ही रहना चाहिए कभी किसी बहार के व्यक्ति से उपार में चांदी नहीं ले हल्दी या केसर की बींदी माथे पर लगाएं साज या बहु में जो कोई भी संबन सुधाने के इच्छुक हो रशुकल पक्ष के प्रथम वस्पतिवार से माथे पर हल्दी या केसर की बिंदी लगाना शुरू करे क्या आप हमेशा एक बहस के दोरान अपने आपको सही साबित करने की कोशिश करते हैं यहां तक कि अगर आपके सुस्तृराल वाले आपके नजरिये से गलत हैं तब भी आपको उस सीती पर उल्टी पर के लिया देना आग को भड़काने और अपने सीती को खराब करने जैसा है यह सही होने के बारे में नहीं है यह बात खुश होने के बारे में है एक ऐसे हैमती के दोरान समझोता करना सीखो और जीवन को शान्ती पूरण बनाओ सुवार के दिन दूद का दान करें और शिवलिंग पर दूद चड़ाएं नार्यल खाएं और योग करते वक्त सफेद कपड़े पहनें योग में अनुलोम विलोम जरूर करें ऐसा करने से मन को शान्ती मिलेगी और तनाव खतम होगा आपको बच्चो को एक महरे के रूप में इस्तमाल नहीं करना चाहिए एक यूद्छेतर के बीच में होने से उनकी चलाकी से भावात्मकS भावारनाध्मकS उप्योग होने से रोकें और उन्हें शतिक रिस होने से सुरक्षित रखे दादा दादी को समझने की जरुत है कि भले ही उनकी भूमी का एक बच्चे के जीवन में महत्व पूरन है उनकी भागिदारी एक विशेश अधिकार नहीं बलकि उनके प्यार के दम पर है अपने स्वैम के उपर अपने बच्चों के हितो को रख कर उन्हें ये विशेश अधिकार अरजित करना चाहिए माता पिता को एक दादा दादी और पोते के बीच संबंधों को स्वस्त और प्यार रखने के लिए हर संभव परियास करना चाहिए घर में मोर पंख रखे पत्नी का इस रोल को निभाने में मदद करें। आप ये बात हमेशा याद रखें कि आपके माबाप आपके पती-पत्नी के साससूर लगते हैं। कब भूत्रों को अपने घर घोसला नहीं बनाने दें। अगर एक पत्नी को अपने साससूर के साथ एक समस्या है तो यह उसकी पत्नी का काम है कि वो अपने पत्नी की मदद करें। अगर एक पत्नी अपने सुस्राल वालों के साथ अरजस नहीं कर पा रही तो यह पत्नी का फर्ज है कि वो पत्नी की मदद करें। प्रात्मिक रिष्टे के साथ व्यक्ति को एक बेटा या बेटी बैंकर परिवार से दूत या पीस मेकर की भुमे का निभानी पड़ती है खाने में केसर का उप्योग करें कहते हैं हर मादमी के जीवन में दूसरी योरत उसकी मा होती है अगर आपके पती का हर बात पर ये कहना है कि मेरी मा इसे इस तरह से करती थी तब आपको उन्हें बताने की जरूरत है कि हर दो इनसान एक नहीं होते ऐसे ही उनके तरीके भी अलग होते हैं अब आप अपने पती पत्नी को समझाएं और अब की अब उन्हें ये बात कहने की जरूरत नहीं है घर में बड़े शंक पूजा घर में रखने से भी तनाव दूर होते हैं कहते हैं जो सास अपनी बहु को अपनी बेटी मानती है उसे अपनी बेटी की तरह लाड़ प्यार करती है उसकी स्वयम की बेटी का भी दामपत्य जीवन सदैव सुख में रहता है उससे देटा भी प्रसंद रहते हैं उसका और उस घर के बुजुर्गों का स्वास्ते ठीक बना रहता है वे जीवन के अंतिम समय तक भी बिस्तर पर रोगी बनकर नहीं रहते अर्थात उनका शरीर उनका साथ देता है इसी तरह जो बहु अपने साथ ससूर की अपने माता पिता की तरह सेवा करती है उसके स्वयम के माता पिता को भी कोई कस्ट नहीं उठाना पड़ता उनका बुढ़ापा बहुत असानी से हस केल कर कट जाता है जो बहु अपने साथ ससूर और ससूराल वालों के साथ मिल कर रहती है उनका ध्यान रखती है उनका दिल नहीं दुखाती अर्थाद घर में प्रेम और हर्ष के बीच को लगा कर उसकी देखबाल करती है उसे पोदे और व्रिख्ष का रूप देती है उसके पती बच्चों पर कोई भी आकास्मक वित्पा नहीं आती है उस परिवार में धन की कोई कमी नहीं होती और उस इस्तरी और उसके पती से रोग दूर ही रहते है उस परिवार के बच्चे भी उस प्रेम और सद्भाव के व्रिख्ष की छाव में बड़े होकर अपने माता पिता के आगया क्यारी होते हैं उनकी सेवा करते हैं अंत तक उनके साथ रहते हैं और उन्हें कोई भी कस्ट नहीं होने देते हैं